हेलो एब्रिवान वेल्कॉम टू दा ओनलाइन क्लासेज ओफ डी एसार पब्लीक स्कूल आज हम लोग कंप्यूटर का बुक पढ़ेंगे क्लास वान का जिसमें फर्स्ट चैप्टर पढ़ाई हो चुका है सेकंद चैप्टर में भी पार्ट वन में यह सब मैं आप लोगों को बता चुकी है सेकंद देखते हैं दिया हुआ है I am a computer I can do my things यहां मैं एक computer हूँ और मैं जो कर सकता हूँ यह computer है अपने बारे में जो जो कर सकता है वो यहांपर दिया हुआ है फर्स्ट दिया हुआ है, I can learn things, मैं चीजे सीख सकता हूं, I can calculate, मैं हिसाब कर सकता हूं, I can play games with you, मैं आपके साथ खेल खेल सकता हूं, मैं आपके साथ गेम खेल सकता हूं, I can teach you, मैं आपको पढ़ा सकता हूं, I can draw, मैं drawing कर सकता हूं, I can send and receive messages, मैं संदेश भेज और प्राप्त कर सकता हूं, I can play music, मैं संगित बजा सकता हूं, I can show you movies, मैं आपको फिल्मे दिखा सकता हूं, यहाँ पर यह सारी चीज़े computer कर सकता है, जो यहाँ पर बताया हुआ है अपने बारे में, तो यह याद रखिएगा, Thus, I can help you at so many places, इसी तरह से इस परकार यह कई अस्थानों पर हमारी मज़द कर सकता हूं, तो यहाँ बता रहे हैं, इसी परकार मैं आपको कई अस्थानों पर मज़द कर सकता हूं, Where are computers used, computer कहां यूजोते हैं, computer कहां कहां पर यूजोते हैं, वो यहाँ पर बताया गया है, In schools and colleges, महाविद्यालयों में computer यूजोता है, at homes, हमारे भरों पर भी computer कही यूजोता है, In banks, bank में computer कही यूजोता है, at airports, airport पर भी computer कही यूजोता है, इन ओफिसेज, ओफिस में भी computer का ही जोता है, at railway station, railway stations पर भी computer का ही जोता है, in retail stores, तुकान जो वोती हैं store, वहाँ पर होता है, in hospitals, hospitals में भी computer का ही जोता है, लेट्स समरी आईए संछेप में बताएं जो भी हम इस लेशन में पढ़े हैं यहां वहीं चीज संछेप में बताया गया है एक कम्प्यूटर इस एन इलेक्ट्रोनिक मसीन कम्प्यूटर एक विद्धितिय यंत्र है एक कम्प्यूटर वर्क्स फास्ट और नेवर गेट्स टायर एक कम्प्यूटर जो है बहुत तेजी से काम करता है और कभी ठकता नहीं है एक कम्प्यूटर कैन डू ए लॉट अफ तिंग्स एक कम्प्यूटर जो है बहुत सारी चीजे कर सकता है एक computer help us at many places एक computer हमारी कई जगों पर मदद कर सकता है तो लेशन 2 का यह chapter आज समाप्त हुआ है अगले वीडियो में मैं आप लोगों को इस chapter का question and answer choose the correct option बताऊंगी उमीद है यह chapter आप लोगों को समझ में आया होगा थैंक यू, बाई